नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आज की इस नई वीडियो में। देखिए स्टूडेंट्स, आज आप पढ़ने वाले हैं मेजरमेंट्स ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी। देखिए केंद्रीय प्रवृत्ति की मापें बहुत ही मज़ेदार चैप्टर है आपका। तो आज आप हमारे साथ में यह चैप्टर पढ़ने वाले हैं। आज आप लोगों को इसका जितना भी बेसिक चीज़ें हैं, जितनी भी इसके बारे में जानकारी है, आपको सारी डिटेल आपको बताई जाएगी। आपको कुछ एग्जाम्पल्स भी कराए जाएंगे। तो ये वीडियो आप पूरा एंड तक ज़रूर देखिएगा, जिससे आप पूरी की पूरी टॉपिक्स क्लियर कर पाएँ। देखिए स्टूडेंट्स, मैं हूं हरीश मिश्रा और आज आप हमारे साथ में पढ़ रहे हैं मैथमेटिक्स में केंद्रीय प्रवृत्ति की मापें। देखिए स्टूडेंट्स, जितने भी चैप्टर्स हमने पढ़ाए हैं, उम्मीद करते हैं आपको समझ में आए होंगे, अच्छे से आप तैयार कर लिए होंगे। और अगर आपको कोई प्रॉब्लम है तो आप हमें कमेंट में भी बताइएगा। देखिए अगर आप हमारे साथ में डेली जुड़े रहते हैं, रोज़ सुबह सात बजे आपको मैथमेटिक्स की क्लासेस दी जाती हैं, तो आप अगर हमारे साथ में डेली जुड़े रहेंगे और पूरा का पूरा चैप्टर क्लियर कर लेंगे तो हम आपका एग्ज़ाम के टाइम में फास्ट ट्रैक रिवीजन भी करा देंगे, अच्छे से आपका रिवीजन कराएंगे और बढ़िया बढ़िया क्वेश्चंस भी इंपॉर्टेंट आपके लिए लेकर के आते रहेंगे। तो इसलिए आप लोग हमारे साथ में डेली जुड़े रहिए, जिससे हम आपकी पूरी पूरी तैयारी बेहतरीन तरीके से करा सकें और आप कॉलेज अच्छा पा सकें, गवर्नमेंट कॉलेज पा सकें, टॉप भी कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं, पढ़ना चाहते हैं ढंग से, अगर आप पढ़ लेते हैं तो आप टॉप भी कर सकते हैं। चलिए स्टूडेंट्स, देखिए आज का जो आपका टॉपिक है केंद्रीय प्रवृत्ति की मापें हैं। और केंद्रीय प्रवृत्ति की मापों में आपको क्या पढ़ना है, क्या क्या ये आपको होता क्या चीज़ है, वो सारी चीज़ें मैं आपको सबसे पहले बताता हूँ। तो चलिए स्टूडेंट्स स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। लाइक कर दीजिएगा वीडियो अगर आपको पसंद आए, और इस वीडियो का लाइक एम हम रखते हैं हंड्रेड लाइक्स। तो जितने भी स्टूडेंट्स देखते हैं जल्दी जल्दी से हंड्रेड लाइक पूरा करिए। आप सभी स्टूडेंट्स को वीडियो लाइक करना। देखिए लाइक करने में आप ज़रा सा भी कंजूसी मत कीजिए, क्योंकि एक वीडियो से अगर आप देख रहे हैं तो एक लाइक करने से आपका इंटरनेट ना ही ज़्यादा ख़त्म हो जाएगा, ना ही कोई प्रॉब्लम होगी। बस आपको एक सिंपल सा लाइक करना है, जिससे मेरा थोड़ा सा जो है पढ़ाने में और ज़्यादा मन लगे, थोड़ा और मैं अट्रैक्ट हूँ कि हाँ आप लोग वीडियोस को लाइक कर रहे हैं, शेयर कर रहे हैं, कमेंट कर रहे हैं प्यारा प्यारा सा, तो मैं आपको और अच्छे से पढ़ाऊँ, आपसे मिलजुल करके साथ में आपके रहूँ। देखिए आपकी केंद्रीय प्रवृत्ति की मापें क्या होती हैं। किसी श्रेणी में चर, चर का वह मान, तो किसी श्रेणी में चर का वह मान जो उस श्रेणी का प्रतिनिधित्व करता हो, केंद्रीय प्रवृत्ति की माप कहलाता है। इसका मतलब क्या हुआ सर, आप यहाँ पे ध्यान दीजिएगा। देखिए अगर मैं मान लेता हूँ यहाँ पे छः लड़के खड़े हुए हैं, एक गोला बना करके, सर्किल बना करके, एक यहाँ पे, एक यहाँ पे, एक यहाँ पे, एक यहाँ पर और एक यहाँ पर हो गए और एक बीच में खड़ा हुआ है।
और ये जो बीच वाले सर हैं ये क्या कर रहे हैं, इन सबको कह रहे हैं कि आप इधर जाओ, इधर जाओ, इधर जाओ, इधर जाओ, इधर जाओ। तो यहाँ पे जो प्रतिनिधित्व कौन कर रहा है आपका, ये बीच वाले सर जी कर रहे हैं। यही जो है इन सभी को, पांचों लोगों को संभाल रहे हैं, कह रहे हैं आप इधर जाओ, ये सारी की सारी चीज़ें कर रहे हैं। तो यहाँ पे प्रतिनिधित्व कौन कर रहा है, ये सारी तो श्रेणियाँ हो गई, ये श्रेणी हो गई, और इसका प्रतिनिधित्व कौन कर रहा है, इसको कौन संभाल रहा है, बीच वाले। तो ये क्या हो जाएंगे आपके, इसी को हम कहेंगे केंद्रीय प्रवृत्ति की माप। तो स्टूडेंट्स आप कुछ समझ पाए होंगे कि किसी श्रेणी में चर का वह मान जो उस श्रेणी का प्रतिनिधित्व करता है, यानी चर का वह मान जो श्रेणी को चलाता है, यू जो है उसको मैनेज करता है, उसी को क्या कहते हैं, केंद्रीय प्रवृत्ति की माप। देखिए तीन प्रकार की होती हैं, नंबर एक तो माध्य होता है, नंबर दो होता है माध्यिका, और नंबर तीन पे आपका बहुलक। ये तीन चीज़ें आपके सामने यहाँ पे निकल के आ गई। केंद्रीय प्रवृत्ति की मापों में आपको क्या मिल गया, नंबर एक पे माध्य मिल गया, माध्य की इंग्लिश मीन होती है, एंड माध्यिका हो गया आपका स्टूडेंट्स। और फिर आपका आता है माध्यिका के बाद माध्यिका आपका हो जाता है मीडियन। मीडियन देखिए M E D I A N, I A N आपका ये हो जाता है माध्यिका। एंड फिर आपका आ जाता है बहुलक, बहुलक आपका हो जाता है मोड। तो मीन मीडियन मोड हो जाता है आपका क्या, माध्य, माध्यिका और बहुलक, ये तीन हो जाते हैं आपके केंद्रीय प्रवृत्ति की मापों में। देखिए माध्य क्या हो जाएगा, माध्य में सबसे पहले आपका आ जाएगा समांतर माध्य। समांतर माध्य आप जानते होंगे, अगर नहीं जानते हैं तो आपको हम बताएंगे, पूरा का पूरा डिटेल आपको देंगे। फिर इसके बाद आपका आ जाता है गुणोत्तर माध्य, जीपी, एपी और जीपी हो गया। फिर आपका आ जाता है स्टूडेंट्स हरात्मक माध्य। ये तीन चीज़ें हो गई आपकी माध्य में। फिर माध्य के बाद एक और रहता है इसमें भारित माध्य, जिसको कहते हैं वेटेड मीन। ये आपका थोड़ा इंपॉर्टेंट है, देख लीजिए। यदि किसी श्रेणी में चर के मान x1, x2 और x3 dot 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 xn है तथा उनके भारित मान क्रमशः w1, w2, w3 dot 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 wn है, तो आपका जो भारित माध्य होगा क्या होगा, यहाँ पे फार्मूला दिया हुआ है, आप नोट कर सकते हैं। भारित माध्य बराबर हो जाएगा W one X one plus W two X two plus dot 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 W N X one X N upon W one plus W two plus dot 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 W N. ये आपका फार्मूला हो जाएगा भारित माध्य का। और भारित माध्य का फार्मूला थोड़ा इंपॉर्टेंट ज़्यादा है, तो आप लोग इसे याद ज़रूर कर लीजिएगा और नोट भी अपने नोटबुक में कर लीजिएगा। चलिए स्टूडेंट्स बढ़ते हैं आगे। माध्यिका पे मीडियन जो आपका होता है क्या होता है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। मीडियन भी कई प्रकार से आ जाता है। नंबर एक पे आ जाता है यदि श्रेणी अवर्गीकृत हो तो आपका जो मीडियन होगा विषम माध्यिका होगा, वो क्या होगा N plus one by two के टूवें पद का मान, तथा यदि आपका एन सम होगा तो यहाँ पे आपका हो जाएगा माध्यिका एन बाई टू एन बाई टू में पद का मान plus n by two plus one में पद का मान बाई टू, ये दोनों फार्मूला आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है माध्यिका के लिए। तो ये दोनों फार्मूला भी आप याद कर लीजिएगा स्टूडेंट्स। देखिए यदि आपका आंकड़ा आरोही या अवरोही क्रम में व्यवस्थित है तो यहाँ से जो एन आपका होगा यदि विषम होगा तो ये लगेगा, और अगर सम होगा तो आपका ये फार्मूला लगेगा। तो ये दोनों फार्मूला आपको जो बताए हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट फार्मूला है, याद कर लीजिएगा, नोटबुक में अपने नोट भी कर लीजिए। देखिए यदि श्रेणी असतत है यानी दिए गए चरों का के मानों को आरोही या अवरोही क्रम में व्यवस्थित करके संचयी बारंबारता ज्ञात करते हैं। यदि n विषम संख्या तब आपका जो माध्यिका होगा n by n plus one by two में पद का मान हो जाएगा, और यदि सम होगा तो एन बाई टू में पद का मान plus n by two plus one में पद का मान, ये एकदम से सेम उसी प्रकार से स्टूडेंट्स। चलिए यहाँ पे देखिए यदि श्रेणी आपकी सतत होती है तो आपका माध्यिका का फार्मूला ये हो जाएगा। ये तीन आपके हो जाते हैं माध्यिका यानी मीडन के फार्मूले। तो ये भी आपको समझ में आ गया होगा। यहाँ पे आपका ये हो गया माध्यिका, और माध्यिका यहाँ पे आप देखिएगा यहाँ पे वही फिर से यहाँ पे आपके सामने देखिए अभी आपके सामने आ जाता है मोड। बहुलक क्या होता है? बहुलक मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अगली बार भी एक क्वेश्चन आ गया था, बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन था, तो आप लोग ये बहुलक जरूर तैयार कर लीजिए। देखिए यदि श्रेणी अवर्गीकृत है यानी श्रेणी में अधिकतम बार पुनरावृत्ति वाले मान को क्या कहते हैं? बहुलक कहते हैं। जैसे कि अगर मान लेते हैं कोई श्रेणी दी हुई है, क्या दी हुई है श्रेणी, मान लेते हैं A B A D A B D A B. देखिए अब यहाँ पे आपको इस श्रेणी में पूछ ले रहा है कि बहुलक कौन सा है, तो आपको क्या कह देना, देखिए ए कितनी बार है, एक दो तीन चार, ए कितनी बार है, चार बार। देखिए बी एक दो तीन बार है और डी केवल दो बार है, तो सबसे ज़्यादा कौन आया, सबसे ज़्यादा किसकी पुनरावृत्ति हुई, ए की पुनरावृत्ति हुई, और ए कितने बार आया, चार बार आया, इसलिए किसकी पुनरावृत्ति ज़्यादा हुई, ए की। तो यहाँ पे जो इस श्रेणी में आपका बहुलक होगा क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। बहुलक आपको देखते ही समझ में आ जाता है, तो ये आपका बहुलक हो जाएगा। यदि श्रेणी असतत है तो अधिक बार बारंबारता वाले चर के मान को बहुलक कहते हैं। यदि श्रेणी सतत है तो अधिकतम बारंबारता वाले वर्ग को ज्ञात करके तब बहुलक निकालते हैं, और बहुलक निकालने का तब ये फार्मूला लग जाता है। तो यहाँ से आपको समझ में आ गया होगा। ये इसमें आपका जो यल है बहुलक वर्ग की निम्न सीमा, एच बहुलक वर्ग का आकार, एफ वन है बहुलक वर्ग की बारंबारता, एफ जीरो बहुलक वर्ग से पहले वर्ग की बारंबारता, एफ टू है बहुलक वर्ग से अगले वर्ग की बारंबारता। देखिए ये सारी चीज़ें आपको आगे बताई जाएंगी क्वेश्चंस में। तो यहाँ पे देखिए आपके सामने कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, आप नोट कर लीजिए, याद भी कर लीजिएगा। नंबर एक पे समांतर माध्य, माध्यिका और बहुलक में संबंध क्या होता है, ये नोट कर लीजिए, दिमाग में लिख जो है आप इसे बिठा लीजिए, कॉपी में भी लिख लीजिएगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट फार्मूला आपका पहला समांतर माध्य माध्यिका और बहुलक में क्या संबंध होता है? बहुलक बराबर होता है थ्री माध्यिका माइनस में टू माध्य। स्टूडेंट्स ये आप नोट ज़रूर कर लीजिएगा, अपने दिमाग में बिठा लीजिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट फार्मूला है। समांतर माध्य बराबर क्या होता है? बहुलक बराबर जो है समांतर माध्य बहुलक और माध्यिका में संबंध यही होता है, बहुलक बराबर थ्री माध्यिका माइनस टू माध्य। ये आपका हो गया मोस्ट इंपॉर्टेंट पहला फार्मूला। देखिए दूसरा फार्मूला, अवर्गीकृत आंकड़ों का माध्य X one X two X three dot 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 X N प्रेक्षण हो, बारंबारताएं क्रमशः F one F two F three dot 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 F N तक हो, तो जो आंकड़ों का माध्य होगा सेम वही जो अभी हमने भार, जो भार वाला बताया था, भारिता माध्य जो बताया था, सेम वही है आपका भारित माध्य की तरह F one X one plus F two X X two plus F three X three plus dot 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 F N X N और अपान में आपका हो जाएगा F one plus F two plus F three plus dot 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 F N. ये आपका फार्मूला हो जाएगा सेम भारित माध्य की तरह, ये आपका फार्मूला हो जाएगा। देखिए स्टूडेंट्स अगले क्वेश्चन की ओर, अगले फार्मूले की ओर बढ़ते हैं। देखिए का क्या दिया गया है, समस्त प्रेक्षणों में सर्वाधिक बारंबारता वाला प्रेक्षण मान बहुलक कहलाता है। जिसकी बारंबारता यानी जो बार बार आए वो क्या कहलाएगा, सबसे ज़्यादा जो बार बार आए सर्वाधिक बारंबारता वाला क्या होगा, बहुलक होगा। बहुलक का परिकलन आलेखीय विधि से किया जाता है, यह चरम मानों से प्रभावित नहीं होता है। विविध विविध अंत बंटनों एवं गुणात्मक आंकड़ों दोनों के लिए उपयोगी होता है। ठीक है स्टूडेंट्स, देखिए पाई चित्र में मद का मान क्या होता है, अगर कभी भी यहाँ पे पाई भी आ जाता है, पाई जो है यहाँ पे आपका पाई चित्र भी आ जाता है, पाई डायग्राम भी होता है इसमें। तो अगर पाई डायग्राम में मद का मान यक्स बराबर क्या होता है, अंतरित कोण थीटा अपान 360 गुणे कुल मान यन। यहाँ पे अर्थात आपका जो फार्मूला बनेगा x is equal to theta by तीन सौ साठ डिग्री गुणे यन हो जाएगा। तो ये आपका हो जाएगा आंसर इस जो है इस अगर आ, इसका जो है फार्मूला आपका हो जाएगा मद का मान x is equal to theta upon तीन सौ साठ डिग्री गुणे यन। ठीक है स्टूडेंट्स, तो यहाँ से आपका ये हो जाएगा मोस्ट इम्पॉर्टेंट फार्मूला। चार फार्मूले दिए गए हैं, नोट कर लीजिए। अगर आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं और इसे याद जरूर कर लीजिएगा। चलिए हम बढ़ते हैं आज का जो पहला आपका मोस्ट इम्पॉर्टेंट थोड़ा फार्मूला है, एग्जाम्पल के तौर पे आपको बता दिया जाए, आप लोग थोड़ा देखिएगा कैसे इसका हम मान ज्ञात करते हैं, ध्यान से देखिएगा। देखिए यदि 10, 12, 18, 13 कामा पी और 17 का माध्य दिया है, देखिए इतने चीज़ें दी हुई हैं और इनका माध्य क्या दिया है 15, तो यहाँ से आपको पी की वैल्यू फाइंड करनी होगी। पी की वैल्यू क्या है ये हमें ज्ञात करना है। देखिए यहाँ पे कितने ये है श्रेणी में कितनी मान दिए हुए हैं, देखिए एक दो तीन चार पाँच छः, छः बार दिया हुआ है। और देखिए सबका कह रहा है दस बारह अट्ठारह तेरह पी और सत्रह का माध्य क्या दिया है पंद्रह, तो पी का मान ज्ञात करना है। आपको पता है माध्य मतलब क्या हो जाता है, माध्य मतलब आपका हो जाता है स्टूडेंट्स यहाँ पे देखिए माध्य बराबर हम क्या करेंगे, जितने भी अंक ऊपर दिए हुए होंगे, जितने भी अंक ऊपर दिए होंगे उनको आपस में जोड़ लेना है, यानी जितनी ये दी हुई है माध्य वाली अंक जितनी भी दी हुई है इनको जोड़ लेना है और बटे में कितना कर देना है, जितना अंक है एक दो तीन चार पाँच छः, छः है तो बटे में छः कर देंगे और इनको जोड़ लेंगे और बटे में छः करके बराबर पंद्रह कर देंगे। सेम यही जो है फार्मूला आपको लगा देना है, माध्य का फार्मूला आप समझिए एक बार फिर से जब मैं क्वेश्चन लगाऊंगा तो देखिएगा कैसे हमने लगाया, सॉल्व किया। ठीक है स्टूडेंट्स, तो देखिए यहाँ पे आपका माध्य बराबर हो जाएगा, माध्य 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 बराबर क्या हो जाएगा, सारे अंकों को जोड़ लेना, यानी पहले दस था, दस प्लस बारह प्लस अट्ठारह और प्लस में तेरह प्लस में पी और प्लस में सत्रह, ये सारी की सारी जितनी भी वैल्यू दी हुई थी हमने जोड़ लिया और बटे में कितना हो जाएगा, जितने अंक हैं, कितने हैं एक दो तीन चार पाँच छः हैं तो बटे में छः हो गया। अब देखिए इन सबका माध्य दिया हुआ था पाँच, तो पाँच बराबर हो जाएगा, इनको जोड़ लेते हैं, बारह और अट्ठारह हो जाएगा आपका तीस, दस चालीस, चालीस और सत्रह आपका हो जाएगा सत्तावन और सत्तावन और तेरह आपका हो जाएगा सत्तर, तो सत्तर प्लस पी और बटे में आपका हो जाएगा छः, देखिए छः पंचे तीस हो जाएगा, तो सत्तर प्लस पी बराबर हो जाएगा आपका तीस, यहाँ से आपका तीस हो जाएगा। तो जब पी निकालेंगे स्टूडेंट्स तो पी बराबर क्या हो जाएगा, तीस माइनस सत्तर और बराबर में आपका आ जाएगा, क्या आ जाएगा, सॉरी यहाँ पे तीस नहीं आएगा, ध्यान दीजिएगा। जो हमें माध्य दिया हुआ था पाँच नहीं दिया हुआ था स्टूडेंट्स, पंद्रह दिया हुआ था। यहाँ पे देखिए क्वेश्चन में थोड़ा मिस्टेक कर दिए देखने में। तो जब माध्य हमारा दिया हुआ था देखिए सत्तर प्लस पी और बटे में छः आ गया था इधर, और माध्य हमारा दिया था पंद्रह, तो जब इसका गुणा करेंगे तिरछा तो पंद्रह छक्का नब्बे हो जाएगा और बराबर में आपका आ जाएगा सत्तर प्लस पी। देखिए पी को इधर रहने देते हैं और सत्तर को पक्षांतर कर देते हैं तो पी बराबर हो जाएगा नब्बे माइनस सत्तर और नब्बे में से जब सत्तर जाएगा तो बच जाएगा बीस। तो यहाँ से जो हमें पी की वैल्यू ज्ञात करनी थी मिल जाता है, पी की वैल्यू क्या मिल गया, बीस मिल गया। तो यही आपका हो जाएगा क्वेश्चन का आंसर। तो स्टूडेंट्स उम्मीद करते हैं आपको समझ में आया होगा माध्य कैसे निकालना है। माध्य में बस क्या करना है, जितने अंक आपके दिए हुए हैं उनको आपस में जोड़ देना है और बटे में जितना अंक है वो कर देना है और बराबर में आपका हो जाएगा माध्य। तो ये आपका हो जाएगा स्टूडेंट्स। आप ये बात ध्यान दीजिएगा माध्य निकालने के लिए, ये बात एकदम से आप लोग दिमाग में बिठा लीजिएगा कि जितने ऊपर अंक दिए होंगे माध्य क्या होगा, योगफल हो जाएगा अंकों का, योग हो जाएगा किसका, अंकों का ठीक है स्टूडेंट्स, अंकों का योग हो जाएगा और बटे में टोटल कितनी संख्या है, यन हो जाएगी, बराबर में आपका हो जाएगा माध्य। तो ये आपको स्टूडेंट्स ध्यान देना है, माध्य क्या हो जाता है, जितने भी अंक दिए हुए होंगे, जैसे कि क्वेश्चन में भी आप यहाँ पे देख सक, देख सकते हैं क्या हुआ, जितने अंक दिए हुए थे पहले यहाँ पे आगे देखिए, जितने भी अंक दिए हुए थे उनको हमने क्या किया, आपस में जोड़ दिया और बटे में हमने क्या कर दिया, एक दो तीन चार पाँच छः था तो हमने बटे में छः कर दिया और बराबर में किसके कर दिया, माध्य के, माध्य यहाँ पे पंद्रह दिया हुआ था। तो बस सिंपल सा क्वेश्चन था, आपको ऐसे इसे सॉल्व करना है स्टूडेंट्स। उम्मीद करते हैं आपको ये समझ में आ गया होगा। चलिए हम आपका जो आग, अगला क्वेश्चन है वो भी आपको दिखाते हैं, सॉल्व करके समझाते हैं। इससे पहले मैं आपसे एक बात और बताना चाहूँगा स्टूडेंट्स, आप रोज़ सुबह डेली सात बजे की क्लासेज अटेंड ज़रूर कीजिए और आपको एक प्यारा सा कमेंट करके बताना है कि वीडियो आपको कैसी लगी, मज़ेदार थी या नहीं थी, समझ में आया या नहीं आया, ये आप कमेंट में बताइएगा और एक प्यारा सा कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा स्टूडेंट्स और लाइक कर दीजिए, क्योंकि लाइक एम है हंड्रेड और आपको हंड्रेड लाइक तो आज पार कर ही देना है। तो चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ जाते हैं और अगला क्वेश्चन बिना किसी देरी के, बिना किसी रुकावट के सॉल्व कर लेते हैं। देखिए क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, क्वेश्चन दिया है यदि आंकड़ों उनसठ, बासठ, पैंसठ, एक्स, एक्स प्लस टू, बहत्तर और पचासी तथा चौरानवे की माध्यिका उनहत्तर हो तो एक्स का मान क्या है। अब देखिए वहाँ पे माध्य था लेकिन यहाँ पे आपका माध्यिका है। अब माध्यिका में रूल दूसरा होता है, रूल क्या होता है मैंने आपको अभी माध्यिका का रूल बताया है, अगर नहीं देखे हैं तो एक बार फिर से मैं आपको दिखा देता हूँ, समझ लीजिएगा माध्यिका का रूल क्या था। देखिएगा माध्यिका कहाँ पे गया आपका, देखिए माध्यिका में क्या कह रहा है, यदि श्रेणी अवर्गीकृत है या आपकी असतत है, सब में एक ही था। देखिए क्या कह रहा था, यदि यन सम हो, यानी जितने संख्या है अगर उनकी संख्या का मतलब सम हो अगर संख्या, तो आपका माध्यिका क्या हो जाएगा, यन बाई टू में पद का मान और बटे में n by two plus one में पद का मान बटे दो, ये आपका माध्यिका होता है। यहाँ भी आप लोग देख सकते हैं माध्यिका में सेम वही दिया हुआ है, यन बाई टू में पद का मान plus n by two plus one में पद का मान बटे दो। यदि सम है तो यन का मान अगर सम है तो, तो देखते हैं यहाँ पे यन का मान सम है या विषम है। चलिए क्वेश्चन में क्या दिया है, यन हमें कितना दिया हुआ है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, यन बराबर आठ दिया है। आप बताइए यन का मान सम है या विषम, आप कहेंगे सम है, तो एकदम से आप सही हैं क्योंकि यहाँ पे सम है, यन बराबर सम दिया हुआ है। और जब आपका यन सम दिया होता है तो आपकी जो माध्यिका होती है क्या होती है, माध्यिका बराबर, माध्यिका बराबर क्या हो जाएगा, यन बाई टू में पद का मान, यानी यन बाई टू का मतलब क्या हुआ, चार बाई दो, आठ बाई दो में पद का मान, ठीक है, ये हो गया और प्लस में आठ बाई दो प्लस वनवें पद का मान, ठीक है स्टूडेंट्स, और बटे में आपका क्या हो जाएगा, दो हो जाएगा। अब आठ बाई दोवें पद का मान क्या हुआ, चौथवें पद का मान, चौथवें पद का मान हो जाएगा, और प्लस में आपका क्या हो जाएगा, चार और एक क्या हो जाएगा, पांचवें पद का मान, और बटे में आपका क्या हो जाएगा, दो हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे आपका जो श्रेणी दिया हुआ है इसमें चौथवा पद और पांचवा पद क्या है, तो देखिए एक दो तीन चार, चार पे आपका क्या है, चौथवा पद का मान क्या है, यक्स है, और पांचवा पद का मान आपका क्या है, यक्स प्लस दो है। अब क्वेश्चन में अभी हमने लगाया था कि माध्यिका बराबर क्या होता है, माध्यिका बराबर स्टूडेंट्स हमने आपको बताया है क्या आया था हमारा माध्यिका, तो यहाँ से हम निकालते हैं माध्यिका बराबर चौथवें पद का मान हमने अभी निकाला यक्स, और प्लस में क्या था पांचवें पद का मान, तो पांचवें पद का मान हमने निकाल लिया यक्स प्लस दो, तो और बटे में क्या आ गया था दो। तो हमने सेम एकदम से फार्मूले पे क्या कर दिया, एन बाई टू में पद का मान plus n by two plus one में पद का मान, क्योंकि एन आ गया था चार आठ, तो आठ बटे दो आपका हो जाएगा चौ चार, तो चौथे पद का मान यक्स आ गया, और प्लस में आपका आ जाएगा आठ बाई दो यानी चार, और प्लस एक पाँच, तो पाँचवें पद का मान यक्स प्लस दो आ गया, और बटे में दो कर दिए, बराबर में आपका कर दिए माध्यिका। अब माध्यिका का मान भी हमें दिया हुआ है क्वेश्चन में, कितना दिया हुआ है आप यहाँ पे देख सकते हैं, माध्यिका बराबर उनहत्तर दिया है, तो हम माध्यिका का मान रख देते हैं। देखिए जब माध्यिका का मान लिख देंगे 69, तो यहाँ पे आपका हो जाएगा टू एक्स और प्लस में यक्स, देखिए टू एक्स हो जाएगा प्लस में टू हो जाएगा और अपान में टू, यहाँ से जब टू कॉमन लेंगे तो यक्स प्लस वन अपान में हो जाएगा टू, तो दो से दो कट गया। अब आपके पास जो इक्वेशन बचा क्या बच गया, उनहत्तर बराबर हो जाएगा यक्स प्लस एक। अब देखिए यक्स बराबर यहाँ से आपको क्या मिल जाएगा, उनहत्तर माइनस एक बराबर में मिल जाएगा आपको सिक्सटी एट। तो यक्स की वैल्यू आपको क्या मिल गई, एक्स की वैल्यू आपको मिल गई सिक्सटी एट। तो यहाँ से जो आपको यक्स की वैल्यू मिल गई सिक्सटी एट मिल गई। और हमें क्या ज्ञात करना था स्टूडेंट्स, क्वेश्चन में आप लोग देख सकते हैं हमें ज्ञात क्या करना था, तो क्वेश्चन में आपको ज्ञात करना था यक्स का मान। देखिए x का मान ही आपको ज्ञात भी करना था और x का मान हमने निकाल दिया, क्या आ गया 68 आ गया। तो यहाँ से जो आपकी वैल्यू आ गई 68, ऑप्शन नंबर ए दिया हुआ है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका यक्स का वैल्यू क्या आ जाएगा, 68 आ गया। बिल्कुल आसान सा प्रोसेस था, मैंने आपको बता दिया। क्वेश्चन में जितने भी फार्मूले दिए गए चैप्टर में आपको याद करने हैं, जिससे आप क्वेश्चन आसानी से सॉल्व कर सकें। तो यहाँ से आपको एक्स की वैल्यू मिल चुकी है। और आज केंद्रीय प्रवृत्ति की मापों से जुड़ी जितनी जानकारी आपको बताई गई एकदम अच्छे से तैयार कर लीजिए। कल से आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो भी होंगे इस चैप्टर के वो आपको कराए जाएंगे स्टूडेंट्स। आपको सारे के सारे क्वेश्चन तो करा नहीं सकते हैं बुक में जितने दिए गए हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा हो जाते हैं, लेकिन जितने भी क्वेश्चन लगेंगे कि हाँ आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, एग्जाम की दृष्टि से इंपॉर्टेंट है, वो क्वेश्चंस मैं अवश्य आपको कराऊंगा। तो स्टूडेंट्स इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने सभी फ्रेंड्स के साथ में शेयर भी कर दीजिए।
और इस वीडियो को अगर आपको पसंद आए तो लाइक ज़रूर करिएगा और डेली आप रोज़ सुबह सात बजे हमारी मैथमेटिक्स की क्लासेस रहती हैं, अटेंड ज़रूर कीजिएगा। चलिए स्टूडेंट्स, मिलते हैं फिर एक नए वीडियो में। और आपको शाम को सात बजे भी क्लासेस मिल जाती हैं, तो आप शाम को सात बजे भी आप क्लासेस ले सकते हैं फिजिक्स केमिस्ट्री की। वहाँ भी आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की सीरीज चलाई जा रही है। तो आप लोग जल्दी जल्दी से हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ में। डेली हमारे साथ में जुड़े जरूर रहिएगा। जय हिंद, जय भारत स्टूडेंट्स। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, लेकिन पढ़ते ज़रूर रहिए।